भाई bhelpuri को देखते तो मुंह में पानी आ जाता है। बिल्कुल भाई, bhelpuri ऐसी चीज़ है कि भाई बस क्या बोलूँ मैं आपको। लॉकडाउन चल रहा है, बाहर जाके खा नहीं सकते, बाहर पता नहीं कैसी बनती है। घर में बना के पाँच मिनट में अगर हम खा लें तो कैसा रहेगा। तो दोस्तों बस बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी bhelpuri लेके आया हूँ। तो चलिए बनाते हैं और घर में बैठ के खाते हैं। क्वांटिटी का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, जो चीज़ बता रहा हूँ बिल्कुल तरीके से बिल्कुल उसी चीज़ को फॉलो करिएगा। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया, उसे बारीक मैंने काट लिया है। उसके बाद हम ले रहे हैं इसके अंदर एक मीडियम साइज़ का टमाटर, बिल्कुल उसे भी बारीक काट रहे हैं हम। और बिल्कुल उसके बाद हम लेते हैं इसके अंदर दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, तीखा कम पसंद है तो कम ले लीजिए आप, एक ले लीजिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे Imli Ka Pani. जी हाँ, Imli Ka Pani इसके अंदर डालना है दो टेबल स्पून। ध्यान रखिएगा टी स्पून और टेबल स्पून का दोस्तों ध्यान रखिएगा। दो टेबल स्पून इमली का पानी डाला है मैंने इसके अंदर, आधा टी स्पून इसके अंदर नमक डाला है, बाकी स्वाद के अनुसार आधा टी स्पून काला नमक डाला है, इससे फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा। इसके बाद डालेंगे हम इसमें आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, तीखा ज़्यादा पसंद है तो नॉर्मल लाल मिर्च डाल सकते हैं आप। इसके बाद डालेंगे आधा टीस्पून Garam Masala. जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अमेजिंग बनने वाली है। क्वांटिटी का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, वापस से बता रहा हूँ। दो कप या दो बॉल मैंने इसमें लिए मुरमुरे। जी हाँ, दो कप या दो बॉल मुरमुरे लिए मैंने इसके अंदर। और इसमें डालेंगे हम नींबू। जी हाँ, एक नींबू का रस इसके अंदर डालेंगे। नींबू नहीं हो तो आप इसके अंदर आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, आमचूर पाउडर नहीं हो तो चाट मसाला डाल सकते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप डाल सकते हैं। तो लॉकडाउन चल रहा था, मेरे पास ये चीज़ अवेलेबल नहीं थी तो मैंने नींबू डाल दिया इसके अंदर। तो एक नींबू का रस इसके अंदर डाल दिया। अब क्या करना है भाई, इसको करते हैं मिक्स। और लॉकडाउन के अंदर तो वैसे भी आपको मालूम है ना कि बाहर की चीज़ खाना बिल्कुल कोई पसंद नहीं कर रहा, सबके अंदर डर बैठा हुआ है। तो घर में बैठ के भी तो हम bhelpuri बना सकते हैं ना, और पाँच मिनट के अंदर बनती है दोस्तों। बस सामान हमारे पास होना चाहिए, नहीं तो किराना की दुकान तो खुली हुई है, सामान लेना है और बस कुछ नहीं करना, बनाना है। तो बस इसको कर देते हैं अच्छी तरह से मिक्स एक बार। अभी रुकिए, जाइएगा मत, अभी बहुत सारी चीज़ डालनी है इसके अंदर। इसके बाद इसके अंदर हम डालते हैं पीनट्स। जी हाँ, मैंने पीनट्स को भून लिया था, एक ते, टेबल स्पून तेल डाल के और इसे फ्राई कर लिया था। बस दो मिनट के लिए फ्राई किया, बाकी वो उसके अंदर डाल दिया। ठंडा होने के बाद डालिएगा। उसके बाद डालते हैं नमकीन। नमकीन आप कोई सी भी ले सकते हैं, मैं बीकानेरी सेव ले रहा हूँ, या आप जो भी नमकीन लेना चाहें वो ले सकते हैं। और हरा धनिया, इसके बगैर तो भैया ना तो मेरी रेसिपी बनेगी और ना भैया हमारी bhelpuri बनेगी। तो बस ये हरा धनिया डाल दिया, इसे कर लेते हैं अच्छी तरह से मिक्स। भैया घर में बनाएंगे ना और बच्चों के साथ खाएंगे या बड़ों के साथ बैठ के खाएंगे तो वो ये बोलेंगे भाई वाकई में मज़ा भी आ गया और इतनी टेस्टी कैसे बनी। क्वांटिटी का बिल्कुल ध्यान रखिएगा, परफेक्ट रेसिपी बनेगी, बिल्कुल परफेक्ट हमारी bhelpuri बनने वाली है। इसको कर दिया मिक्स। और इसके बाद क्या करना है भैया, कुछ भी नहीं करना है, बिल्कुल तैयार है ना भैया, अब तो खाने की तैयारी करनी है और कुछ भी नहीं करना है। तो बस इसे प्लेट आउट करते हैं और बस खाने की तैयारी करते हैं और कुछ भी नहीं करना है दोस्तों। हो गई तैयार पाँच मिनट के अंदर। तो बस कैसा लगा वीडियो, अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन को ऑल बेल बटन पे दबा के ऑल बेल के जितने भी हमारे वो है ना वीडियो वो आपको मिलने चाहिए। तो बस दोस्तों नई रेसिपी के साथ वापस हाजिर होता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।